यह उट सुप गें, इसके से आफ सो भी लोग, welcome back to another gameplay वीडियो, तो गई सारे जो में लोग दुबार से केलने चारे हैं, GTA 5 तो भी लोग को याद होगा कि लास लोग एपिसोड में लैस्टर ने माइकल, ट्रैवर, फ्रैंकलीन और अपने लिए एक बहुत ही तकड़ा सामने की तरफ में इतने सारे कबूदर बैट रहे हैं, एक गोली चलाता हूँ यहाँ पर इनके उपर यह देखो बाई, यहाँ पर बैटके सारे के सारे दाना खा रहे थे, चलो कोई नहीं मैंने बिचार को ड़ा दिया, अपना बात में वह आपिस आ जाएंगे दाना खाने के लिए, बाकी तो है अभी आपको पता होगा, लास्ट टाइम ना मेरे को एक बहुत ही तकड़ा पांच कार का ओर रहा था, और वो बंदा मेरे को न पांच कार के दे रहा दिल्ली में ही हो रहा है, वहसा मौसम ही लौस आंटास में भी हो रहा है, तो आपके वहाँ भी कैसा मौसम हो रहा है, बारी शुरिया फिर धूप निकल लिया, कमेंट में जरूर बताना, फिलाल छोड़ो अभी न यहां पर आपको पता होगा, जो अपने वह पांच कार का बताया कि अरीना वोर के अंदर बुलेट प्रूफ वीकल अलाउड नहीं होती, मतलब कि तुम अपनी कार को कितना भी मोडिफाय कर लो, लेकिन अगर तुमारी कार बुलेट प्रूफ है, यानि कि तुमारी कार के ओपर आर्मर्ड प्लेट लगी हुए, तुम जब जो मेरा शोरूम है, आपको सामने की तरफ में दिखी किया होगा, आपसे दिखा नहीं है, उसी वाली बिलिंग के बेस्मेंट में है, तो अभी जली से शोरूम में चलते हैं, और वहाँ पर चलके सारी की सारी बात, मैं बैनी को बता देता हूँ कि कि इस टाइप की गाड़ मैं अपनी एले फरारी को लेकर नीचे बेस्मेंट में पहुच चका हूँ, यानि के इपने शोरूम में पहुच चका हूँ, और आप लोग सामने की तरफ में देख पा रहे हो, यहाँ पर ना बैनी लग रहा है कि इसी गाड़ी का एंजिन रिपेर करने में लगा हुए, त तो इसने बोला है कि यार तुमें ना लिबर्टी सिटी जाना पड़ेगा, वहाँ पर ना उस टाइप की गाड़ी आना बहुत जादा मिलते हैं, तो यार देखो अभी ना मेरे को लिबर्टी सिटी जाने का टाइम थो है नी, क्योंकि अभी ना मेरे को लेस्टन ने मिलने क अभी उस बेस की सिक्यूरिटी और भी जादा बढ़ाने के लिए, मिलको ना एक दो काम और करने तो लेस्टन ने काई कि यार पहले मेरे पास आजाओ, फिर अपने फालतों के बात के काम करते रहना, तो यार देखो ये काम तो पैसा कमाने से रिलेटिटी हो गया, लेकिन पैसा भी धाई सो मिलियन डॉलर है, तो ये काम भी अपने लेना भी बहुत जदा इंपोर्टेंट है, तो मैं इस काम को मिस नी करूँआ, तो अभी मैं सबसे पहले जाने वाला हूँ फ्रैंकलीन के घरबर, तो चलू गई सर अभी जल्दी से मैं फ्रैंकलीन को लिबर्टी यह ने कुछ रहा हूँ आच्छी से जची गाड़ी मिल जाती है, तो अभी जल्दी से सारी की सारी बात ना मैं फ्रैंकलीन को बता देता हूँ, यार लास्ट टैम उपने घर में होगा तो ऑफ्रैंकलीन शायद अपने घर भी यहहां पनी होगा है, तो यह यह न पता है को लेस्टर और ट्रैवर तो जा चुके हैं बड़े यार मुझे फ्रैक्लिन का नहीं बता लास्ट टैम लेस्टर ट्रैवर एक ही गर पे थे तो वो दोने तो चले गए होंगे लेकिन फ्रैक्लिन अभी न मेरे को अपने घर पर नजर नहीं आ रहा तो मुझे लग रहा है कि ये कहीं चला ना गया हो तो कि अब इना फिलाल यहां पर मैंने ऊपर वाला फ्लोर पूर का पूरा चेक कर लिए एक बार यह ना नीची वाले रूम्स के अंदर चल कर देखता हूं कि यहां पर फ्रैंक्लिन है या फिर नहीं है तो यहां पर यह रैस का परस्णल रूम और यह पर बैट के पुश अपस मार रहा है जल्दी कड़े ओ भाई सोरी मैंने इतनी तेज नहीं मारना चाहता था बिचारी को हलकी सी टककर मारी और बहुत ही बुरी तरह पुश अपस मारता हूँ गिर गया तो भी जल्दी से फ्रैंक्लिन मेरे बिच्छे हो यहां पर फ्रैंक्ल चोड़ने मतलब मैं इसको एरपोर्ट चोड़ दूआ वहां पर से इसको कोई भी फ्लाइट पकड़वा देंगे और अगर फ्लाइट नहीं हुई तो प्राइवेट जैट है फिर प्राइवेट हेलिकॉप्टर करवा देंगे इस टाइम पर पैसों की बिल्कुल भी कमी नह अब बहुत तेज मतलब कि मैं अराम से अपनी गाड़ी निकाल रहा हूं लेकिन इसको इतनी जल्दी मच लिया और मैं भी इसके चकर में रोंग कट पर आगया मेरे साब से आगे ये देखो इसके चकर में मैंने पुरा पुरा यूटन ले लिया मैं घूम फिरा के उसी इस है और जिसमें सो मिलियन डॉलर अभी ओर लगने वाले सिक्क्योर इडिगे तो अभी न जल्दी से मैं यहां पर फ्रैंक्लिंग को लेकर चलता हूं सीधा एरपोर्ट इसको एरपोर्ट चोड़ूँगा वहां से इसकी फ्लाइट है यह सीधा निकल जाएगा लिबर्ड आसों की कम यह नहीं है तो भी जल्द से मैं अपनी गाड़ी को एक तो मस्त इसमें भगाता हूँ निकलेता हूं सीधा एरपोर्ट और यहां पर आप लोग देखते जाना कि में को एरपोर्ट पहुचने में बस कितना टाइम लगने वाला है तो इस टाइमने मैं ब्रेक्स क खुल दीजिए चलो भई आज ओटोमेटिकली गेट खुला हमारी ले पहली बार लेकिन जो बाहर वाला वाला वेरीगेट था ना वह भी सी नहीं खुला तो भी जल्द से मैं चलता हूं सीधा एरलाइन पर को ले जा रहा हूं भाई यह कोई प्लेन थोड़ी है तो यहां प करते हैंज shed a बाधन 양ड़ गांभी नहीं बरणे के लिए तो यहां परेट यह बतानी किसी और का है तो इसके नगचर न लग और देगा तो चलो कोई दिकत की बाद ही नहींगड़ी मार के छेड़ करते हैं यहां पर इसका शाय से गेट खुल तो जाना चे चलो घुसंड में खुल गया एक और यहां पर भी फ्रैंक्लीन को मैं अंदर भेज जूँगा एक बार ना चला कर देख लेता हूं यह चल रहा है की नहीं चल रहा है वैसे पूरा ओके तो चल भाई फ्रैंक्लीन तू निकल मै पर गोण चाहे है तो यह है की डीस सै फ्रैंक्लीने के लिए को फ्रैंक्लीन को वहां पर पार पर फ्रैंकली ने तो असली जल्दियास दिखा दी मतलब की ब्रेक कवटर नहीं दवाया प्लेन में बैठते उसने सोचा कि निकल जागा लेकिन वही प्लेन के जो विंग से उसने माइकल को बहुत तेस्ट करमारी और यार यहां पर यहां पर यह जब भी मैं सूपर कार लेकर आत लेकिन मुझे यहां से अपने घर का एकदम रस्ता एकदम एकजाटली बता है तो भी फटवट सीधा हम लोग बापिस निकल लेते हैं सीधा लैस्तर के घर के लिए और यह बंद आप पिटेगा यह बंदे को मैं बहुत बुरे वाला मारूँ इसने मेरी ऐसे टकर मारी है कि यहां पर देख लो कितना उल्टा बोल के जा रहे है एक से किन रुक ज़़ा रहा हूं इसको लगए है कि यह बजग आवाजा एक से किन रुक ज़़यो यहां पर गाडी रोको घटाओ घा जीए आपको मैं बताता हूं कि आखिर कार किसकी गाडी को आपने ठोका है मुझे यह डर के भागने वाला माइकल को देखके तो भी फटवट न सबसे पहले मैं इसको गाड़ी से भार निकालता हूं वैसे डरा किसले नहीं भाई सब जानता निये गया माइकल को एक सिके नुक जाओ खड़े तो जाओ जाओ यह तर तुम्हारी ऐसी की तैसी किस से पूछ के क जाने वाला क्योंकि यार बैनी तो अपना ही दोस्त है वो भी कभी भी रिपेर कर देगा तो अभी लॉस सेंटोस कस्तम से करवा लेते हैं वह यहां से पास पड़ेगा तो देखो यार अभी अपनी गाड़ी पर छोटी मोटे डेंट है सिर्फ एक पिंट में दुपार से न इसके उपर दुबार से वाई डिस्प्रे कर वाली है और यह फिर से पहले जैसे दिखने लग गे और कितनी जादा बड़िया लग रही है बाग किया जहां पर अपने इसने कस्तम बना रखा है अपनी शोब बना रखी है इतना जादा बेकार ही रहे कि अपनी गाड़ी नि तो भी जल्दी से जलते हैं सीथा लेस्टर के बास तूखी गाईस यार जैसे कि आप लोग यहां पर देख परे हो अभी फिलाल में अपनी फरारी को भगाते हो आते हैं पहुचने वाला हूँ सीथा हाईवे पर और यहां पर अम मैं अपनी कार को बहुत ही जौदा स्पीड से चल रही है मतलब कि और मेरे साफ से 300 भी पार कर गी हो भाई मेरे साफ से नहीं पार कर चुके है लेकिन अब इना इदर सिंगल लें रोड है अगर सामने से दो गाड़ी आती है तो अपना बहुत तोगड़ा एक्सिडेंट हो सकता है और जिस बंद की गाड़ी मे में टूट जाए क्योंकि यह बैनी से रिपेर करवाई और आपको तो पता ही है बैनी कितना तगड़ा बंद है तो भी ना पटबट यहाँ पर मैं अपनी गाड़ी को लेकर निकलेता हूं सीदा लेस्टर के सीक्रेट बेस पर और आपको याद होगा मतलब की मैने अपनी ल लेकिन यार बाद में दुबारा से पैसा है और मैंने दुबारा जाकर वो गाड़ी खरीद ली तो अभी जहाँ पर मुझे लेस्टर ने बुलाया था वहाँ पर जाने के लिए मुझे आगे वाले कट से लेट लेना है तो इस बारी मैं रोंग वे नहीं जाओंगा मतलब की लेडी मैं बहुत जाता रॉंग वे आजगा हूँ तो अभी फिलाल में अपनी गाड़ी को चलाते चलाते राइट वे आया हूँ तो मुझे ना बस यहां से अंदर की तरफ में लेफ्ट कट लेना है और जो अपना सीक्रेट बेस है वो आ जाएगा तो अभी जलसे में सीध जितने भी सिक्योटी गाड़ी को चला रहा है ताकि अगर कोई दूर से अटाक करने की कोशिश करे तो यह सीधा यह लोग स्टाइपर मार दे तो अभी ना फटवट यहां पर जो अपने बेस के एंट्रेस ना वो यहां से मेरे को सके लिए अपनी गाड़ी को मोड़ना करने हैं तो इसी विज़ाँ से इतनी एपनी जादा त्वह अपनी एकपनी आइक काम करता है तो यहां पर किसले बुला है तो यहां पर फिलाल मैंने नीचे पूर का पूरा चेक कर लियो मुझे ना किसी बी रूम में ना तो लेस्टर नजर आ रहा है था एए ना ही मिर को अबी तक ट्रैवर नजर आया, तो एक काम करता हूँ, नीचे वाले फ्लोर पर तो ये तो लोग नहीं है, तो सीज़ी सी बात है, उपर वाले फ्लोर पर ही होंगे, तो अभी ना जली से मैं ऊपर चलता हूँ, यहाँ पर फिलाल एक रूम है, इस रूम के अंदर तो फिलाल ब यहाँ इस सारा का सारा वो पैसा जो कि हमें डामेंड बेचने में मिला था, याँनि कि इन लोगों ने इनने पे मेंन्ट कर दिक्त hazard हैं जिनसे घर बाय करा है, और यह बाकी सारा बचा कुछा पैसा है, और यहाँ पर सारा का सारा वो गोल्ड है, जो कि हम लोग उसके सीक्र कर लिया गया एक सिकिंद रुख जाओ यह वाला रूम ओ भाई यह देखो यहां पर अपना लेस्टर बैठा हुआ है और इसके पीछ अच्छा इसी ने एक बंदा यहां पर बैठा रहा है और यह किसी चीज की फोटो गीच रहे तो भी ने चलो जल्दी से मैं लेस्टर से बा लाने की जरुत क्यों बढ़ रही है तो देखो भाई पहली बात तो वो जो हैलिकोप्टर है वो बहुत जादा महंगा है और वो इस्पेशली मिलिटरी वालों के लिए बनाया गया है मतलब कि वो हैलिकोप्टर में बहुत जादा पावर है तो भीना कुछ भी करके मुझे इस हेलिकोप्टर को चुरा कर लाना है और लेस्टर ने बोला है कि अपने वाले हेलिकोप्टर चले हो कोई दिक्कत की बात नहीं है लेकिन वो वाला हेलिकोप्टर लेकर जरूर आना तो यहां पर फिलाल मैंने यह वाला हेलिकोप्टर ले लिया है वैसे यहार की वाला हेल ग्राउंड में तो हम लोग समाल लेंगे और वाटर अटैक भी होगा तो ज़्यादा पुलिस वाले कुछ कर नहीं भाएंगे लेकिन अगर बिग माफिय का बेटा पुलिस वालों के साथ मिलकर एर अटैक करता है तो फिर उस पुजिशन पर हमें बहुत ज़्यादा कम जोर प हो चुका हूं तो बस नहीं मुझे अपने हेलीकॉप्टर को यहां से नीचे की तरफ में लैंड करवाना है बट यहां पर तो कोई भी हैली नजर नहीं आ रहा है एक हैली फैट है लेकिन उसके उपर और एक हेलीकॉप्टर खड़ा हुए है इसी को मेरे को चुराना है तो अपने हेलीकॉप्टर को लेकर चल लेता हूं नीचे और आप लोग यहां पर देख पार है वाई कितनी खतरनाक यह जगा देखने में लग रही है तो कि काईजर अभी न यहां पर बहुत ज़ता बड़ी प्रॉब्लम हो चुकी है मतलब कि यहां जैसे की मिलिटरी बेस रि मुझे समझ नहीं आ रहा है एक काम करता हूं अपना जो हेलीकॉप्टर है आप लोग यहां पर सामने की तरफ में देख पार हो यह खड़ा तो यह काम करता हूं जल्दी ना मैं अपने यहां पर पैराशूट से कूच जगा सीधा इस जगा पर और फटा वट से यह वाला हे जंप लगा चुकी है और अपना वाला हेलीकॉप्टर तो अभी जाने वाला है तो भी मैंने फटावर्ट से अपना यहां पर पैराशूट भी खोले है तो जल्दी से मुझे वाला हेलीकॉप्टर चुराने है एक से किन ओ भाई यह तो बहुत ज़दा पीछे रह गया है मे बहुत ज़दा पुलिस यहां पर आती ही होगी तो कि अभी ना फिलाल मैं भाग एक दम पीछे की तरफ में आ गया हूं कि यहां पर ना देखते ही देखते बहुत सारे स्वैट सॉलजर्स आ चुके और यहां पर एक यारा भाग कर इसको तो फिलाल मैंने मार तो और भी बह जाएंगे वरना इनको ना मारना भी थोड़ा सा मुश्किल है भाई मुझे ना कवर ची होगा काश यार यह वाला गेट खुल जाए प्लीज प्लीज फ्लीज फ्लीज गेट खुल जा बहुत जाता है लेकिन इसके लिए ना मेरे कोई गाड़ी चेह होगी तो भी ना फटव इसके पाइलेट को मारना बस एक बारी एक सिंग जाओ यहां से ना एम लगाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है और यह देखो यह वाला है अभी बंदे यहां पर छोड़ कर जा रहा है अब वो बंदे मेरे उपर अटैक करने आएंगे बहुत खतरनाक तरीके से रु तू भी पहली फुरसत में निकल तो गाइस जितनी भी बंदे अभी दुबारा से है थे ना मेरे उपर मैंने उन सब को मार दिया है लेकिन अभी न यह पूरी तरीके से नहीं मरे है मतलब कि अभी इनके इंदर थोड़ी बहुत जान बची है लेकिन यह जादा देर तक तक भी इसको भी मेना आँकर दिया है और अब यह कंट निक और अब यहाँ से किया सॉंपर कर है एक और सॉर खाय दिदो के इक एक चंड़ ढाला तो महँ यह भगा अब यह और बंदे लोड करने जा रहा है फिर और बंदे लेकर आएगा और फिर मेरे लिए और जदा मुसीबत हो जाएगी एक एरा निकल बेटा यहाँ पर अपना जो निशान है ना भी बहुत तेज लग रहा है ठीक है तो यहाँ पर इन सब को मार के मैंने डाउन जाँ तर दे और इके सामने की तरफ में कहां से आगे एक सिर निकल भाई तू भी पहली फूर्चत में मुझे ना काईस कुछ भी करकर यहाँ पर ओपर जाना है वहले हेलिकोप्टर का रास्ता तक आपर है और मैं को समझ नी आ रहा मैं उपर जाया जासकता है तो यहाँ प पर आगे सीडी देखने को मिल चाहे और यहां पर अगर अगर अभी ओर सोल्जर्स आगे ना फिर बहुत ज़दा गरबड हो जाएगी तो मुझे जो भी काम करना है जल्दी सी जल्दी करना पड़ेगा तो कि काईसर अभी न फिलाल यहां पर मैं यह वाली सीडी चड़कर से निकलना है लेकिन यहां पर अभी बहुत ज़दा बंदे आगे तो मुझे दुबार से पहले कुछ बंद को मारना पड़ेगा तब ही मैं आगे बढ़ पाँगा वरना यहां यह लोग मेरे को बीच रास्ते में ही मार देंगे तो यह जो जगाने यहां बहुत ही जाता ही है तो यानि कि यह लोग अभी दुबारा यहां पर आ सकते हैं ऐसा निया कि मैं सेफ हूँ तू की गाईस है जैसे कि आप लोग देख पारे हो सामने की तरफ मेरे एक हेलिकोप्टर आया है मैंने शायद गल्दी से पाइलेट की गोली मार दी और यह वाला हेलिकोप्टर यह से मैं तोड़ा सा आगे चलता हूँ मेरे को न शैसे हली पैड तक अब जाने का रास्ता पूरा का पूरा एकदम प्रॉपर मिल चुका है तो तीन सोल्डर्स ओ रहा है थे इनको भी मैंने मार दिया जल्दी से मैं यह वाली सीडियां चड़कर ऊपर जाता हूँ और यहा से मुझे कहाँ जाना है वह देखो भाई वह अपना हेलिकॉप्टर तो मुझे यहां से उपर चड़ने और सामने की तरफ में बस एक लंबी सी जंप लगानी है बहुत सही अगर मैं जंप नहीं लगा पाता नीचे गिर जाता और सामने की तरफ से भी बहुत सारे आगे कि गोली मार दो ना तो यह लोग बैट के भी फाइट लेते ही रहते हैं और बहुत सारे बंदे भाई अब इनको मारना पड़ेगा वरना जब मेरे को मार के चले जाएंगे वो देखो सामने एक हेलिकॉप्टर और और इसके अंदर भी अभी बहुत सारे सोल्जर्स बैटे ह उतर हैं और यहां पर इस हेलिकॉप्टर से नबदे उतरने वाल बेट उतर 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 यह देगो यहां पर इसका क्या मजाग बनने वाला उतर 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 देखो पहले देखता पर इन लोगों ने हैलिकॉप्टर पर भी गोलिया मारना शुरू कर दी है पुर यह वैसे इस हैलिकॉप्टर में ऐसा क्या खास बात है जो कि लेस्टर ने मुझे से चुराने के लिए भीज़े तो काईज आज देखो अभी ना मुझे इस हैलिकॉप्टर को लेकर सीक्रेट पर नहीं जाना अगर मैं असे हलिकॉप्टर को लेकर सीक्रेट बेस पर चला गया तो पुलिस वाले भी मेरे पीछे-पीच्छे आजाएंगे और वो फिर बेस जोए ना वो सीक्रेट नहीं रहा जाएगा पुलीस वालों को पता जल जाएगा तो अभी ना मुझे पुलीस जदा पीछे कर दिया है और यह जो पाड़ है शाहिसे मांट शिलाड का पाड़ है कि एक सिकिन रुक जाओ मेरे को देखने में तो वैसा ही लग रहा है बट मैं 100% शोर नहीं हूँ शाहिसे मांट गलारडो भी हो सकता है काम गड़तों नहीं इसके उपर चलते हैं और यहाँ पर थोड़ा से रेस्ट करते हैं देखें यहाँ पर पुलिस वाले आते हैं या फिर नहीं आते बागी तो यहाँ बहुत बड़ीया सीन है देखने में तो हेलिकॉप्टर मेरे को बह बड़र इतना है कि अभी मैं पुलिस वालों की निजरों से बहुत ज़़ा दूर आ गया हूँ तो यहाँ पर नभी फटवट में थोड़ा सा आगे लेकर चलता हूँ अपने हलिकॉप्टर को बागी तो आप लोग यहाँ पर देखी पा रहे हो कितना जादा तकड़ा लग पुलिस वालों की अपने हलिकॉप्टर को बिल्कुल नजर नहीं आएगा तो कि गाईस जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो अभी फिलाल इस जगहाँ पर मैं अपने हलिकॉप्टर की लैंडिंग करवाने वालों इस गोल छेद के अंदर ठीक है तो अभी एक बार इन अंदर लैंड करवा कर देख लेदे हैं बराबर है छोटा या फिर बड़ा है वो ऐसी पता चल जाएगा तो चलो गाईसर अभी फटवर्ट से मैं अपने हलिकॉप्टर को यहीं पर लैंड करवा जेता हूँ काफी ज़्यादा अराम से यहाँ पर मैंने एकदम मस्ति स्मूथ लैंडिंग करवा दिया तो आप लोग यहाँ पर देख पर हो अभी जो अपना हैलिकॉप्टर ना एकदम हाइड हो चुका है मतलब कि पुलिस वालों को पता भी नहीं चलने वाला कि वो जो हैलिकॉप्टर था कहां पर गया तो यहाँ पर नमें एक बड़ी जो कि यार बहुत ज़्यादा पाउरफुल वैबन है मतलब कि यार यह एक बार में छे गुलियां चोड़ती है और इसके अंदर हम लोग ना हजार एमो रिलोड कर सकते हैं बाकी तो आर देखने में बहुत ज़्यादा खतरनाक लग रही है और इसको चलाने के लिए एक बं इस आजाया फिर बिग माफिया आजाया कितने भी बंदे आजाया वो हमारा कुछ भी नहीं बिगाड सकते हैं तो देखो भाई जो भी हमें हेलिकॉप्टर मिला है यह बहुत ज़्यादा पाउरफुल है बसना एक बारी फ्रैक्लीन और ट्रैवर के साथ इस हेलिकॉप्टर नहीं है तो यह देखो भाई यहां पर इतनी सारी गाएं घूम रही है जो कि अपना फुल घासवास चरने में मस्त हो रखी है तो यहां पर मतलब यह फार्म पूरा ना वही वाला है आपको अपने विलेज की आद आजाएगी बड़ हैर अपने विलेज में कुछ इस टाइ में क्या मतलब अभी ना फटाफट महनी कर लेता हूं सीधा किसी मस्ती जगाओ पर तो यहां पर मुझे भी शाय से एक दिन के लिए गाओं में रुकना पड़ेगा लेकिन अर अभी ना फ्रैंकलीन को फोन करके पूसता हूं कि वो लिबर्टी सिटी से वापिस आया यहां अगर फ्रैंकलीन लिबर्टी सिटी से वापिस आ गया होगा तो हम लोग लोस और वापिस जाने का रिस्क लेंगे अधर्वाइस मैं थोड़ी दिन इसी गाओं में रुकने वाला हूं बाकियार यहां पर गाओं के लोगों से बारी बातचित करके देखता हूं तो यहां प क्या कह रहा है और यह पीछे वाली भी चोड़ें और एक सिंग क्या होगा तो कि जैसे कि आप लोग यहां पर देख पारें इस बंदेर ने आकर मुझे धक्का देदे और उसने पुलिस वालों को को ल लगा दी को दिक्कत निया आ बही क्या बोल रहा है एक सिंग माइकल के मारी एक सिंग जा एक सिंग नुक जा बाई किसीने तो को ली मारी आ और तेरी ऐसी गता इसी गोली पताग किसके मारी है तूने देख लो भाई बिना निशाना लगाए मैंने सके हैड शॉट मारा सीधा आप लोग देख पार होगिए मैंने तो बस एकदम फ्री फायर मारा और सीधा इसके हेड़ पे जागे वो गोली लगी तो यहाँ पर ना गाइस मुझे सबसे बहले एक गाड़ी चीए होगी और फट आवर से फ्रैंक्लिन को कोल करके मैं पूछ लेता हूं तेरी आसे की तरसी गाड़ी रोग गाड़ी रोग भाई साब यहाँ पर इसको नी पूरी बात हो चुक है और वो थोड़ी दिर में लॉस सांटोस एरपोर्ट भी पूछ ने वाला है तो वही कहाँ आएगा तो यहाँ पर आप लोग सीधा सारी गाड़ी यहाँ लोड़ करवा कर बैनी को दे आएंगे तो यहार देखो सबसे बड़ी सीन ही होया कि जो अपन को प्लेन है वो फ्रैंकलीन को दे दियो एक दिन के लिए लोस सांटोस लेकर आएगा फिर यहार उसको प्लेन अभी वापिस भी करने जाना पड़ेगा तो यहां पर आप लोग देख पा रहे हो इतनी जाता भीड किसले ले लगी है शाह से ना यहां पर कोई रेस का टूर् बागी तो आप लोग यहां पर देख पारों कितने सारे बंदे यहां पर बैटे हुए हैं और कुछ बंदे तो मेरे से डर के भागे अभी लोग पिटेंगे वाई मैने आज इनको कुछ भी नहीं बोला यह कैसे बे मतलम में मेरे से डर के भाग रहे हैं आज पता क्या हो जिसके मैंने गोली बजा दिया है तो अभी न फटावर्ट यहां पर गाउं से मैं निकल लेता हूं सीधा लोस एंटोस एरपोर्ट के लिए तो की गाईस जैसा कि आप लोग यहां पर देख पारे हो अभी फिलाल मैं अपनी गाड़ी बगाते हुआ थे वापिस से लोस एं इसके लिए गेट कोल ला है वरना मौत आजाएगी चलो कोई दिक्कत के बाद निगाईस आप लोग सामने की तरफ में देख पारे हो एक प्लेन कड़ा हुआ है तो इसी के अंदर शाह से फ्रैंकलीन अपनी लिबर्टी सिटी से सारी के सारी गाड़ियां लेकर आया है बाक फ्रैंकलीन अपने इतना जदा इंपोर्टेंट काम कर रहा है अपने शोरूम के लिए और वो एक पैसा भी नहीं ले रहा है तो इसलिए अपना दोस्त है इसलिए हम नहीं मारेंगे तो भी जल्दी से मांके चलता हूँ और यहां पर अपनी गाड़ी को मैं साइड में खड हम कुछ तो खास बाता जो की मेरे समझ नियारी तो आप लोग यहां पर देख परओ इस गाड़ी के उपरना एक मिनी गाल लगी हुए है और इस गाड़ी के अंदर यहां पर आप लोग देख आरे यह कचड़ा गाडी के शया और इसकंदर तो पूरा-पूरा जंग लगा ह कई पता चलेगी कोई भी गाड़ी स्टार्टी नहीं हो यह गाड़ी के अंदर बैट के देखता हूं तो की गाइस जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पर हो अभी फिलाल इस वाली गाड़ी के अंदर तो मैं बहुत ही ज़्यादा अराम से बैट चुका हूं यहाँ पर ना इस गाड़ी को बाहर कर लेता हूं बाकि आर देखो गाड़ी ना देखने में तो एकदम कचड़ा सी है लेकिन अगर आप चेक करोगे ना तो भाई यह सची में इस गाड़ी में कुछ तो खास बात है इसके टायर इतने ज्यादा मोट है ना मतलब कि जैसे यार मोंस्टर ट रख के टायर हूं वैसे मोस्टर टायर जादा बोल दिया बड़ फिर भी एकदम ना नेक्स लेवल टायर है तो फटवर से इस वाली गाड़ी में बैट चुक हूं और यहां पर यह वाली गाड़ी में कुस तकड़ी लग रहे है इसके अंदर ना गन से भी लगी है और यहा अब पता नी बैनी ने इसको इतने जाता सस्ते प्राइस में बंगाया ना तो पता नी यार बैनी इसके अंदर क्या मोडिविकेशन करने वाला भी वो मुझे नी मालूं जब वो मोडिफाय हो जाएगी ना तो ही पता चलने वाली और यह पीछे ट्रक मुझे चेक करना है जलेगी उस चीज़की में गरांटी नहीं ले सकता और फ्रैंकलिन इस बारी रास्ते से एड़ जाक है कि इस बारी ट्रक आने वाला है कोई गाड़ी नहीं आने वाली जब से देख रहा हूं ना यहां पर खड़े हो कि यह फोन चलाने में फूल मस्त हो रहा है तो भी के अंदर ऐसे क्या खास बात है यह कहां से अरीना वीकल है भाई कोई तो कि यहां पर जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हैं यह जो ट्रक है ना वाई देखने में बहुत ही ज्यादा तकड़ा लग रहा है मतलब एगर आप साइट से देखोगी आ फिर सामने से देखोग यह आग निकल लीए से फ्लेम निकल ले पता नहीं से क्या होता है चलो एक काम करते हैं इसे कुछ जला कर देखते हैं अगर मालों वह चीज़ ज़ए तो फिर आम लग समझ जाएं कि आग थी और अगर नहीं जली तो फिर समझ जो यह कुछ भी था मतलब पता नहीं क्या है या फिर दुआ निकल रहा भी कुछ मालूम नहीं है लेकिन आर देखने में तो ऐसे लग रहा है ऐसे फ्लेम हो अब जैसे फायर ब्रिगेड में पानी निकलता है न उपर से वैसी इसमें से आग निकल रही है ये इसका थोड़ा न उल्टा और से न है बाग यार इसका जो पी करते हैं एक मिन टुक जाओ यहां पर मैंने इनके उपर फ्लेम डाली और भाई यह लोग जल गए ओ भाइसाब यानिक यार कि यह रियल की आग है भाई सची में तो बहुत ज़दा खतरना आ आप लोग यह लोग नहीं पर फ्लेम डाली थी ना उन लोग में आग लग जगी अगर किसी के साथ अगर प्रैंक करना हो तो फिर बहुत ज़दा जबर्दस्त है फिलाल यह भी उतने काम का नहीं है बट हर उसको बेचने के लिए तो सही है उससे हम धाई सो मिलियन डॉलर ले रहे हैं तो कोई ना कोई तकड़ी गाडी तो लिजा कर दे नहीं बड़ेगी तो अभी ना फटवर्ट मैं काम करता हूँ यहाँ पर नहीं को ट्रेलर लाना पड़ेगा और यह सारी की सारी गाडियान नहीं को लोड कराकर बैनी को दे कर आने और फिर बैनी जो है मोडिफाय कर दे को और बैनी अपने शोरूम में नियस टाइम बैनी को भी मैंने सीधा माई पर आने के लिए बोल दिया है जहां पर वो वरक्शॉप है तो भी फटवर्ट से सारी की सारी गाडियान मेरे को वरक्शॉप में ले जाने हैं ट्रेलर में रखके तो की गाइस अभी ना फिलाल पीछे की तरफ में एक यहाँ पर ट्रेलर खड़ा होता है और यह बहु लोड हो जाए ऐसा नहीं है वाई अगर ट्रक लोड करवा दिया ना तो वाई यह ट्रेलर हिलेगा भी नहीं अपनी जगा से उसका वेट इतना जादा है तो भी फटवर्ट से पीछे वला रैम खोलते हैं और सारी गाडियान लोड करवा दे हैं तो चलो गाइस अपनी अपनी दूसरी गाड़ी इसको भी जल्दी से मैं उपर लोड करवा देता हूं अब यहां पर यह टीनों गाड़ियों को नीचे वाले फ्लोर पर रख देंगे कोई भी दिक्कत की बात नहीं अब एकदम अराम-अराम से मैं इसको लेकर चलता हूं बहुत ही जड़ा धीर द चलो बाई यहां पर यह भी मैंने लोड करवा दिया है और बार ही अब अपनी तीसरी गाड़ी सारी की सारी गाड़ियां लोड कर वाकर फ्रैंकलीन के हाँ तो जो है भिजवाद या सीधा बैनी के पास और आपको तो पता ही होगा इस टाइम पर बैनी मेज बैंक अरीना की वरक्शॉप में है क्योंकि बिग माफिया का मतलब जो भाई है उसने बोला था कि अगर तुम मेर को 125 मिलियन डॉलर दे देगा और वो जो ट्रेलर है नहीं कि जिसके अंदर में सारी गाड़ें लोड कर वाई थी उस ट्रक को मैं लेकर इसलिए नहीं गया क्योंकि यार मेरा ये वाला ट्रक चलाने का बहुत जादा मन कर रहा है तो फटवर इसको पहले एरपोर्ट से मैं ब बहुत ज़दा बढ़ी है लेकिन अभी नहीं ज्यादा उधम नहीं चाना वरना पुलीस वाले आ जाएंगे और फिर गडबर हो जाएगी तो अभी जल्दी से मैं इस वाले ट्रक को लेकर यहां से निकल लेता हूं तो वह सची में बहुत ज़दा मजाने माला है तो अभी मेरा बहुत ज़दा मन कर रहा है कि स्ट्रक को लेकर मैं लॉस सेंटोस में पूरा उधम मचा दो जितने भी बंदें सब को जला जला के मारो लेकिन अभी मैं वो चीज नहीं चाहता है और यहां पर नहीं देखो एक बंदा इस लड़की की कार चुरा के भाग है और यहां प अभी ना फटावट से मेरे को इसे रोकना पड़ेगा भाई तेरी ऐसी की तैसी रुक जा तो गाइस यह देखो अभी ना यह जो बंदा ना बहुत जादा ही तेज अपनी गाड़ी चला रहा गर मैं चाहू ना इसकी गाड़ी अभी जला के राक कर दूं लेकिन यह अभी जादा ना कैसे चुग ए देदिया है एक जो दूसरा मिस वह लेकिन तीसरा मैंने सीधा उसके हैट बजा दिया और यह पर यह वंदा में लोग कैसे गिला के तीरी ऐसी की तैसी रिलोड़ होगी वरना इसकी बजा देता और यह पर यह वो उस लड़की की गाड़ी त देखने में अच्छी है बट यह बहुत जादा सस्ती गाड़ी है इसकी आवाज सुनके मेरे को ऐसा लग रहा है लेकिन चलो काई जार कोई दिक्कत की बात नहीं अभी ना फटावट से यहाँ पर मैं इसको यह वाली गाड़ी जो है वापिस कर देता हूं तो यह लो मैं त उससे खिलने लग जाता है ना तभी पूरा सीन खराब हो जाता है भाई मतलब कि उसके लिए गेट खोल दिया भाई यहाँ पर माइकल इतना वड़ा गैंक्सर हो के रुख जाओ अभी यहाँ पर माइकल को अपना से लिए दिखानी पड़ेगी है कोन है तो चलो मैं बाई यहाँ पर मिरको गाड़ी थे गाड़ी थे भाई यह गाड़ी मिरको चाहिए यह ना यह मतलब हुआ क्या सीन है अभी यह दिखो उसकी गाड़ी कहा चलेगी चलो गाईस यह कोई दिक्कत की बात नहीं अभी फटवर्ट सी वाली गाड़ी जो मेले करने के लेता हूं सिधा इस यह पर मैं पर मैं एम करता हूं उली छे लाक लाक के लिए तो सबी लोग जो जल्दी से लाग का बटन दबा के गोल कम्प्लीट कर दो और गाईस यह जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे है तो जल्दी से जाओ नीचे रेड कलर का बटन है उससे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर दो, इंस्टाग्राम पर मुझे फोलो करना बिल्कुल मुद भूला, और मेरा डिस्कॉर्ट सर्वर जोइन कर लो, क्योंकि अभी यार एक बहुत ही बड़ा टॉक्शो होने वाला है, तो सभी लोग जाओ, डिस्कॉर्ट भी जोइन कर लो, इंस्टाग्राम और डिस्कॉर्ट, दोनों का लिक निचे डिस्क्रिप्शन में है, और मैं क्या काम करता हूँ, जल्दी से ना यह वाला ट्रक भी बैनी को देकर आ जाता हूँ, तो चलो गाइस, गुद्बाइ, मिल्दे अगली वीडियो में,